एक जून के ईश्वर वंदना आप सबका स्वागत है। परमात्मा आज बहुत ही महत्वपूर्ण बात कहते हैं, जो कि हमें अपने अंदर, जो हमारे अंदर जो कमी कमजोरी है, उसको झांकने के लिए हमें टाइम मिलता है इस वरदान के थ्रू। तो परमात्मा कहते हैं, हद की कामनाओं से मुक्त रहे, सर्व प्रश्नों से पार रहने वाले, सदा प्रसन्नचित्त भवा। हद की कामनाएँ, प्रश्नों से मुक्त और सदा प्रसन्नचित्त भवा, ये तीनों कनेक्टेड हैं। समझते हैं आगे, जो बच्चे हद की कामनाओं से मुक्त रहते हैं उनके चेहरे पर प्रसन्नता की झलक दिखाई देती है, और जिनकी हद की कामनाएँ होती हैं, इसका मतलब उसका ऑपोजिट, वो प्रसन्नचित्त नहीं होते, वो प्रश्नों से भरे रहते हैं, क्यों, क्या, कैसे, कहाँ। प्रसन्नचित्त कोई भी बात में प्रश्नचित्त नहीं होते, उनकी कामनाएँ नहीं होती इतनी ज़्यादा, तो इसलिए वो प्रसन्नचित्त रहते हैं, इसलिए उनके मन में, बुद्धि में कोई प्रश्न नहीं होते। वो सदा निस्वार्थ और सदा सभी को निर्दोष अनुभव करेंगे। अगर उनका कोई कार्य भी आगे ना बढ़ रहा हो और वो देख रहे हो कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी आत्मा विघ्न स्वरूप बन करके आती है उनके जीवन में, लेकिन वो उनको ब्लेम नहीं करेंगे, किसी और के ऊपर दोष नहीं रखेंगे। लेकिन अगर हमारी चाहनाएं बहुत सारी हों, हमारी इच्छाएं बहुत सारी हों, और अगर हमारी इच्छाएं और चाहनाओं में अगर कोई अगर रोक लगाए, तो जा कर के वहाँ पर हमारे प्रश्न आते हैं, क्यों, क्या, कैसे, क्यों ऐसे क्यों नहीं, वो ऐसा क्यों है, वो ऐसे क्यों करता है, वो ऐसे क्यों नहीं करती है। चाहे कोई भी परिस्थिति आ जाए, चाहे कोई आत्मा हिसाब किताब चुकतू करने वाली सामना करने आती रहे, कोई भी परिस्थिति पांच तत्वों से आ सकती है, अपने शरीर से आ सकती है, पांच तत्व, बाहर की चीज़ें, वस्तुएं, वैभव, खराब होना, ठीक होना, इन सारी चीज़ों से भी परिस्थिति आ सकती है। चाहे कोई आत्मा हिसाब किताब चुकतू करने वाली सामना करने आती रहे, आती रहे, आए एक बार नहीं, आती रहे, चाहे शरीर का कर्म भोग सामना करने आता रहे, बार बार बीमार होना, बार बार ठीक होना, फिर बीमार होना, फिर ठीक होना, तो शरीर का कर्म भोग भी आ रहा है, लेकिन संतुष्टता के कारण वे सदा प्रसन्नचित्त रहेंगे, क्योंकि उनको कोई भी भौतिक इच्छाएं नहीं रहेंगी। जो भी मिल रहा है, जितना भी मिल रहा है, thank you बाबा, शुक्रिया बाबा, और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए। तो जब उनकी कामनाएं नहीं हैं तो उनको कोई भी असंतुष्ट बना नहीं सकता, कोई परिस्थिति, कोई व्यक्ति, कोई वस्तु, कोई भी चीज़, वो सदा मुस्कुराते रहेंगे। और सदा मुस्कुराते रहना ही सेहतमंद रहने का राज है। omshanti.